उत्तर प्रदेश में बीटीसी, डीएलएड, बीएड जिन जिन अभ्यर्थियों ने कर रखा है, सीटेट टेट परीक्षा जिन्होंने पास कर रखी है, उनको कहीं ना कहीं इंतज़ार था एक नई शिक्षक भर्ती का। और हम अगर बात करें तो पिछले पाँच से छः साल से कहीं ना कहीं वह इसका इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन इसी के बीच में एक बड़ी खबर जो है वह देखने को मिल रही है और हम गुरुवार के दिन को ही लेकर के बात करेंगे। बृहस्पतिवार को जो घोषणा की गई है, जो एक अनाउंसमेंट हुआ है, उसी को लेकर के यहाँ पर बात करेंगे। एक नई चीज़ आपको जो है वो यूपी में देखने को मिलने वाली है। और कहीं ना कहीं जब हम बात करते हैं तो विश्व स्तर प्रकार का जो है यहाँ पर जो स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो एक जब हम बात करते हैं उसके स्ट्रक्चर को लेकर के, तो वो एक वैश्विक स्तर पर जो चीज़ें देखने को मिलती हैं उस तरीके से कुछ डिज़ाइन करने की बात जो है वह की गई है। और जब हम बात करते हैं मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह जी की, यूपी के मुख्य सचिव, तो उनके द्वारा कहीं ना कहीं ये जानकारी दी गई। अब बात कर लेते हैं इसी के बारे में, एक एक बिंदुओं को लेकर के हम चर्चा करेंगे। लास्ट तक आप रहिएगा वीडियो के, तो आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगी। तो इसमें सबसे पहले जो बात की गई है कि यूपी के जितने भी पंचायत हैं, न्याय पंचायत जिनको आप कहते हो ऐसे में, तो न्याय पंचायत में इन्होंने स्कूल स्थापित करने की जो है वह पहल की है कि वहाँ पर अब स्कूल जो है वो ऐसे में खुलेंगे। और जब हम बात करते हैं कि कितने कुछ ज़मीन पर, तो 10 हेक्टेयर भूमि जो है पर नए स्कूल स्थापित करने की बात की गई है। और जब हम इस अनाउंसमेंट की बात करते हैं तो उदयती फाउंडेशन के द्वारा जो मिशन उन्नति है, उन्नति की अगर हम बात करें तो आप इसे ऐसे समझिएगा जैसे आप लिखते हो U double N A T I, ठीक है। तो ये मिशन उन्नति क्या है, यहाँ पर यूपी नारी, ध्यान दीजिएगा, यू से यूपी है, एन से नारी है। नारी की अगर हम बात बात करते हैं तो नई आकांक्षा करके दिया हुआ है, एन ए फॉर नई आकांक्षा, तरक्की और इच्छाएं, क्या है, तरक्की और इच्छाएं, ये है इसका फुल फॉर्म। और इसी शुभारंभ, इसी पर कहीं ना कहीं इन्होंने ये चीज़ों को, इसको जो है वो शुरू किया है। और हम आपको बता दें इनके अनुसार जो एक डेटा दिया गया कि जब हम यूपी की बात करते हैं तो 1.38 लाख जो प्राथमिक विद्यालय हैं आपको देखने को मिलेंगे, सात लाख शिक्षक जो है, दो करोड़ छात्र हैं। वर्तमान में इन्होंने बोला कि प्रत्येक स्कूल में दो से तीन कमरे, चार से पाँच शिक्षक और 200 छात्र जो है वह देखने को मिलते हैं, जिसमें सुधार की बहुत कम गुंजाइश है। तो अभी इस चीज़ को देख करके, जैसा कि अभी मैंने बोला सुधार की गुंजाइश कम है, मतलब टीचर की अगर हम नई भर्ती को लेकर के बात करें, जो मुद्दे की बात है, क्या वो चीज़ें होंगी, क्या ये चीज़ लागू होने के बाद वह देखने को मिलेगा, या फिर वो चीज़ अब ऐसे में नहीं संभावना है उसकी। क्योंकि जिस तरीके से यूपी सरकार का जो रवैया है, जो एक तरीके से जो उनका, जब हम एक नज़रिया बात करें इस भर्ती को लेकर के, शिक्षक भर्ती को लेकर के, तो बिल्कुल से शून्य है। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि ये जो खबर आज हम आपको बता रहे हैं, ये कोई अभी की खबर आई हुई नहीं है। आप अगर गूगल पर भी सर्च करेंगे, देखेंगे तो दैनिक जागरण में आपको ये खबर देखने को मिल जाएगी। इसकी चर्चा हो रही थी मई 2014 के आसपास, जहां पर मॉडल स्कूल स्थापित करने की बात की गई थी पंचायतों में, ठीक है। तो आप वहां पर देखेंगे 26 मई दो हज़ार चौदह की जो खबर थी दैनिक जागरण की, उसमें ये चीज़ आपको मेंशन जो है वो मिल जाएगी। तो ये चीज़ अभी बात की गई है और उन्होंने कहा कि विद्यालय पूरे राज्य में ब्लॉक और न्याय पंचायत स्तर पर स्थापित करने की बात जो है वो की गई है और भोजन और बाकी सारी चीज़ों को लेकर के व्यवस्था भी इन्होंने करने की बात की हुई है। ये कहा कि सीएम ने पहले ही अट्ठारह संभागों में इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। तो ये शुरुआत, जैसा कि अभी मैंने बोला, इसकी शुरुआत तो कहीं ना कहीं चौदह और वहीं से हो गया था, लेकिन इन सब कामों में अभी भी मैं आपको बता दूं कि बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है। उससे पहले आपको भर्ती देखने को मिलेगी ज़रूर, इस चीज़ को आप मान के चलिए। और यहाँ पर अभी उपचुनाव भी हैं, चुनाव भी आ रहे हैं आपके, जब हम सत्ताईस की बात करते हैं, अभी आपका चौबीस चल रहा है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जब हम इस गवर्नमेंट की बात करते हैं अपनी पैठ बनाने के लिए, अपने आप को सत्ता में रखने के लिए, भर्ती पर एक नई भर्ती प्रक्रिया पर विचार ज़रूर करना होगा और ऐसे में उन्हें करना भी चाहिए। बाकी यहाँ पर क्या कुछ चेंजेस होंगे उनको लेकर के तो भविष्य में हम देखेंगे ही कि ऐसे में क्या कुछ परिवर्तन जो है वह देखने को मिलता है। तो ये जो नेशनल जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं और यूपी को एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाने की जो बात है वो लक्ष्य जो है कहीं ना कहीं पूरा करने को लेकर के भी ये सब चीज़ें जो है वह की जा की जा रही हैं। तो जैसा भी आगे कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगा हम आप सभी को उससे अवगत ज़रूर करवाएंगे। वीडियो को बाकियों तक शेयर ज़रूर करिएगा। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बाकियों को भी इसके बारे में ज़रूर बताएं। ऐसी खबर से भी आप अपने आप को अपडेटेड हमेशा रखें। टेलीग्राम चैनल Mahesh Academy के नाम से ही है, उससे भी आप ज़रूर जुड़िएगा। शुक्रिया आप सभी का, एक और वीडियो के साथ में जल्दी मिलेंगे।